Hello friends, you are watching sports tech Suhail YouTube channel. Guys, जैसा आप सभी को पता है कि अलेवेंथ Asian kabaddi championship दो हज़ार तीस जून के महीने में होने वाला है, लेकिन बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स को कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं हुए, जैसे लाइक यहाँ पे Rahul Chaudhari, लाइक यहाँ पे प्रदीप नरवाल और मनिंदर सिंह ने तो अपने साफ स्टेटमेंट में कहा वो कैंप के लिए ज्वाइन ही नहीं कर पाए, और भारतीय टीम के पूर्व कप्तान दीपक हुडा भी कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं हुए हैं। तो गाइज, अगर आप सभी व्यूअर्स Rahul Chaudhari को इंस्टाग्राम ऑफिशियल पर फॉलो करते होंगे तो आप सभी को पता होगी, कल ही यहाँ पे Rahul Chaudhari का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट सामने निकल कर आ रहा है कि अलेवेंथ Asian kabaddi चैंपियनशिप के लिए इंडियन टीम में फेयर सिलेक्शन नहीं हुआ है। यानी कि Rahul Chaudhari का ये कहना है कि बहुत ज़्यादा प्लेयर्स को छोड़ दिया गया है टीम इंडिया में, जो डिजर्व करते थे उन प्लेयर्स को यहाँ पे लाइक छोड़ दिया गया है। तो गाइज, आपके सामने मैं एक वीडियो क्लिप ऑन कर देता हूँ, Rahul Chaudhari का क्या स्टेटमेंट है आप जाके वो चेकआउट कर सकते हैं।
नेशनल गेम्स होते हैं, नेशनल गेम्स में हमने गोल्ड मेडल लिया। जो टीम नेशनल में पार्टिसिपेट करती है, जो टॉप आठ टीम होती हैं, वो टीम नेशनल गेम्स में आती है। नेशनल गेम्स में गोल्ड मेडल लिया हमने। जिन टीमों के साथ साथ प्लेयर आज इंडिया कैंप कर रहे हैं, उन टीमों को हमने हरा के गोल्ड मेडल लिया और उसमें मेरी परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा बेस्ट थी और अपनी टीम को गोल्ड मेडल देने लगा।
तो गाइज, आपने Rahul Chaudhari की वो छोटी सी वीडियो क्लिप देखी है जिसमें Rahul Chaudhari कह रहे हैं कि इंडियन कैंप के लिए अलेवेंथ Asian kabaddi चैंपियनशिप में अनफेयर सिलेक्शन हुई है। राहुल अपने स्टेटमेंट में साफ साफ कह रहे हैं, हम आपको स्टेटमेंट अभी शो कर रहे हैं स्क्रीन पे, आप देख सकते हो। Rahul Chaudhari इसमें कह रहे हैं कि हमारे साथ अनफेयर सिलेक्शन हुई है, इंडियन कैंप के लिए वो सिलेक्ट नहीं हुए। राहुल ने ये भी कह रहे हैं कि टीम इंडिया मतलब लाइक वो डिजर्व करते थे टीम इंडिया में सिलेक्ट होने के लिए। उसने ये भी कहा कि सीनियर नेशनल्स में यूपी की टीम ने उनको लाइक यहाँ पे क्वार्टर फाइनल्स तक पहुंचा है, यानी क्वार्टर्स तक वो क्वालिफाई करी यूपी की टीम, और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आई थी यूपी के प्लेयर्स द्वारा। राहुल का ये भी कहना है कि लास्ट ईयर लाइक यहाँ पे गुजरात में वो नेशनल गेम्स हुई थी, वहाँ पे यूपी की टीम ने गोल्ड मेडल हासिल किया। तो Rahul Chaudhari का ये कहना है कि यूपी के जितने भी प्लेयर्स हैं उनके साथ अनफेयर हुआ है, वो इंडियन कैंप के लिए सिलेक्ट नहीं हुए थे, वो डिजर्व करते थे इंडियन कैंप के लिए सिलेक्शन होने लाजमी है। बट इस पॉइंट अगर आप देखा जाए यहाँ पे लाइक कुछ नहीं कह सकते इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि कोच ने किस तरह प्लेयर्स को सिलेक्ट किया है। लाइक अगर हम देखा जाए यहाँ पे यंग प्लेयर्स को मौका मिला, लाइक नवीन कुमार, अर्जुन देसवाल, असलम इनामदार एंड मोहित गोयत जैसे प्लेयर्स को मौका मिला है इस बार भारतीय टीम में डेब्यू करने का। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए राहुल ये भी कह रहे हैं कि इंडियन कैंप के लिए वो प्लेयर सेलेक्ट हो गए जिनकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी नहीं आई थी, लाइक पिछले कुछ टूर्नामेंट्स में लाइक सीनियर नेशनल होते हैं, यहाँ पे गुजरात में जो नेशनल गेम्स हुए थे वहाँ पे भी उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आई थी। अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए Rahul Chaudhari या और भी बहुत ज़्यादा प्लेयर्स है भारतीय कंट्री में जो डिजर्व करते थे इंडियन कैंप के लिए सिलेक्ट होने के लिए अलेवेंथ Asian kabaddi चैंपियनशिप में। लेकिन गाइज, आप सभी ने पिछले कुछ दिनों से ये बात वायरल हो रही है कि Team India का एक यंग स्क्वाड भेजा जाएगा इलेवेंथ एशियन कबड्डी चैंपियनशिप के लिए, because यहाँ पे लाइक जो ईरान की कबड्डी एसोसिएशन है उन्होंने छोटे टीम को यहाँ पे यंग टीम को मौका दिया है इलेवेंथ एशियन कबड्डी चैंपियनशिप खेलने का। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से कोच की अच्छी सोच ये भी हो सकती है कि उन प्लेयर्स को तैयार किया जाए आगे बड़े बड़े टूर्नामेंट्स में जो लाइक यहाँ पे डिजर्व करते हैं, जो यंग प्लेयर्स है जिनकी प्रो के अंदर अच्छी सी मतलब परफॉर्मेंस आई थी। बट अगर आप सभी व्यूअर्स की क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, Rahul Chaudhari, मनिंदर सिंह, प्रदीप नरवाल, दीपक हुडा पूर्व कप्तान इंडियन टीम के, वो कैंप में सिलेक्ट होनी चाहिए या नहीं, तो आप नीचे जाके कमेंट कर सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को हम यही एंड करते हैं। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए, sports Tech Suhail पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। आगे बहुत ज़्यादा कंटेंट कबड्डी से रिलेटेड इस चैनल पर देखने को मिलेगा। तो गाइज मिलता हूँ अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you for watching this video.